ये शब्द ही बताता है कि यहाँ पर मस्जिद नहीं मंदिर था। मस्जिद की आधी टूटी दीवारें भी चीख चीख कर कह रही हैं कि ये ढांचा काशी विश्वनाथ मंदिर का है, कि काशी की gyanvyapi masjid परिसर में मंदिर होने के सबूत छिपाने की कोशिश की गई थी। मस्जिद में सबसे महत्वपूर्ण चिन्ह स्वास्तिक का है, जो हिंदू धर्म का पवित्र चिन्ह है कि gyanvyapi masjid वहां पहले से ही मौजूद एक पुराने मंदिर के अवशेषों पर बनाई गई थी। नमस्कार, मैं रामगोपाल जाट और आप देख रहे हैं siyasi Bharat. आरएसएस और भाजपा के एजेंडे में पहले स्थान पर रहे मुद्दों में से एक 22 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन कर निपटारा कर दिया। इसके साथ ही हिंदुओं की आस्था के रोम रोम में समाये राम के लिए लड़े जा रहे 500 साल के धर्म युद्ध का अंत हो गया है। भाजपा और हिंदू संगठन अयोध्या में राम मंदिर के अलावा काशी विश्वनाथ और मथुरा में कृष्ण जन्म स्थान को वापस लेने का नारा देते रहे हैं। राम मंदिर निर्माण के साथ ही एक मुद्दा पूर्ण हो चुका है, तो काशी विश्वनाथ और मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि का प्रकरण कोर्ट में चल रहे हैं। इस बीच वाराणसी की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के आदेश के बाद ज्ञानव्यापी परिसर के व्यास जी के तहखाने में पूजा पाठ शुरू हो गई है। इकतीस साल पहले उन्नीस सौ तिरानवे में यहाँ पूजा पाठ पर रोक लगा दी गई थी। तब से व्यास परिवार कोर्ट में लड़ाई लड़ रहा है। gyanvyapi परिसर के अंदर दस तहखाने हैं। व्यास जी का तहखाना इन्हीं में से एक है। इस तहखाने का क्षेत्रफल 900 स्क्वायर फीट है और इसकी 7 फीट ऊंचाई है। व्यास जी का तहखाना gyanvyapi masjid के बैरिकेड वाले दक्षिणी हिस्से में स्थित है। यह तहखाना काशी विश्वनाथ परिसर के गर्भगृह के पास नंदी की मूर्ति के ठीक सामने है। व्यास जी का तहखाना के अंदर भगवान शिव, भगवान गणेश, कुबेर जी, हनुमान जी और माँ गंगा की मगरमच्छ की सवारी वाली मूर्तियां हैं। व्यास परिवार के अनुसार तहखाने में 550 साल पहले से पूजा पाठ करता आ रहा है। बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद उत्तर प्रदेश की तत्कालीन मुलायम सिंह सरकार ने ज्ञानव्यापी के तहखाने के अंदर भी प्रवेश और पूजा पाठ पर रोक लगा दी थी। इसके बाद से ही व्यास परिवार अदालत में लड़ाई लड़ रहा था। व्यास परिवार की तरफ से आचार्य वेद प्रकाश व्यास पीठ मंदिर के मुख्य पुजारी शैलेंद्र पाठक व्यास ने याचिका दायर कर रखी थी। अदालत के आदेश के बाद व्यास जी के तहखाने में पूजा पाठ शुरू हो गई है। व्यास परिवार ने जिला प्रशासन की मौजूदगी में बैरिकेडिंग को हटाकर लोहे के गेट लगवाए हैं। व्यास जी के तहखाने में पूजा की अनुमति के बाद मुस्लिम नेता असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि कोर्ट के आदेश के बाद 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे की अयोध्या घटना को दोहराया जा सकता है।
हाँ, 6 दिसंबर दोबारा हो सकता है इस देश में, 6 दिसंबर दोबारा हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है भाई? 86 हुआ फिर हो सकता है, जब जीबी पंत थे दोबारा हो सकता है इस तरह।
यहाँ पर पूजा शुरू होने के बाद एक तरफ जहां हिंदू पक्ष पूरे ज्ञानव्यापी परिसर को मुस्लिमों से खाली कराने की अपील कर रहा है, तो मुस्लिम पक्ष का दावा है कि ये जमीन खरीदी गई थी, कोई कब्जा नहीं किया गया था और ना ही यहाँ पर मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई थी। इलाहाबाद हाई कोर्ट के आदेश के पश्चात आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया की ताजा रिपोर्ट से यह भी साफ हो गया है कि काशी की gyanvyapi masjid परिसर में मंदिर होने के सबूत छिपाने की कोशिश की गई थी, किंतु इन्हें मिटाया नहीं जा सका। सर्वे रिपोर्ट में ज्ञानव्यापी परिसर में विशाल हिंदू मंदिर होने के कई सबूत सामने आए हैं। इस रिपोर्ट में जीपीआर से हुई जांच के आधार पर एएसआई ने बताया कि तहखाने में दो मीटर चौड़ा कुआं भी छिपा हुआ है। सौ दिन के सर्वे के बाद कोर्ट में सौंपी आठ सौ उनतालीस पेज की रिपोर्ट में एएसआई ने परिसर के प्रमुख स्थानों का जिक्र किया है और कुल तीन सौ साक्ष्य भी कोर्ट में जमा किए हैं। इस विवादित परिसर में सर्वे करने वाली टीम में मुस्लिम समुदाय के भी दो पुरातत्वविद डॉक्टर इजहार आलम हाशमी और डॉक्टर आफ्ताब हुसैन भी शामिल थे। एएसआई ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि वैज्ञानिक अध्ययन, सर्वेक्षण, वास्तुशिल्प, अवशेषों के अध्ययन, कलाकृतियों, शिलालेखों, कला और मूर्तियों के आधार पर ऐसा कहा जा सकता है कि मौजूदा संरचना के निर्माण से पहले यहाँ पर एक विशाल मंदिर मौजूद था। कुछ हिस्सों को मॉडिफाई किया गया है। मंदिर तोड़कर उसके मूल स्वरूप को प्लास्टर और चूने से छिपाया गया है। रिपोर्ट में मंदिर के होने के बत्तीस सबूत बताए गए हैं। दीवारों पर कन्नड़, तेलुगु, देवनागरी और ग्रंथ भाषाओं में लेखनी मिली है। दीवारों पर भगवान शिव के चार में से तीन नाम मिले हैं। इसको संयोग कहें या समय के अनुसार होता काम कहें, किंतु राम मंदिर में राम जी की प्राण प्रतिष्ठा के तीन दिन बाद ही आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट भी सार्वजनिक हो गई है। इस रिपोर्ट को फास्ट ट्रैक कोर्ट में 25 जनवरी 2024 को पेश करनी थी, किंतु रिपोर्ट एक दिन पहले ही सौंप दी गई। वैसे तो मामला करीब 33 साल पुराना हो चुका है, लेकिन 2021 में इसको लेकर 34 अन्य याचिकाएं कोर्ट में दाखिल होने के बाद हाईकोर्ट के निर्देश पर फास्ट ट्रैक कोर्ट में 33 वर्ष पुराने मूल मुकदमे का ट्रायल शुरू हुआ है। वाराणसी के काशी विश्वनाथ परिसर का मूल मुकदमा उन्नीस सौ इक्यानवे का है। इसकी सुनवाई करते हुए अगस्त 2021 में इस मुकदमे में सिविल जज की ओर से एएसआई सर्वे का आदेश दिया गया था, किंतु बाद में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एएसआई सर्वे पर रोक लगा दी थी। इस बीच दिसंबर 2023 में सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने फिर से सर्वे करने की इजाजत दी थी। मूल मुकदमे में पूरे ज्ञानव्यापी परिसर के स्वामित्व के अधिकार को लेकर वाद दाखिल किया गया था, जिसमें gyanvyapi masjid और वर्तमान काशी विश्वनाथ मंदिर का परिसर भी शामिल था। सर्वे रिपोर्ट के बाद gyanvyapi masjid का मामला काफी तूल पकड़ चुका है। मस्जिद परिसर में हुए सर्वे और वीडियोग्राफी के विवाद ने काफी सालों पुराने विध्वंस गाथाओं को पुनः जन्म दे दिया है। हालांकि सर्वे को लेकर भी मुस्लिम पक्ष तैयार नहीं था। पहले कई तरह के रोड़े अटकाने का प्रयास किया गया, लेकिन जब मस्जिद परिसर में वजू खाने को खाली कर उसमें शिवलिंग की जांच कराने की बात सामने आई तो मुस्लिम पक्ष ने नया पैंतरा चला। कहा गया कि वजू खाने में हजारों मछलियां हैं, वजू खाना खाली होने से उनकी मौत हो सकती है। ऐसे में कोर्ट ने आदेश दिया कि वजू खाने का पानी खाली कराने से पहले मछलियों को बचाने के लिए ऑक्सीजन की पर्याप्त व्यवस्था की जाए। अब हिंदू पक्ष मामले को आगे ले जाना चाहता है तो मुस्लिम पक्ष ने बचाव में बयानबाजी शुरू कर दी है। दरअसल सत्रहवीं शताब्दी में मुगल आक्रांत औरंगजेब ने आखिरी बार इस मंदिर को तोड़कर यहाँ पर मस्जिद बनवाई थी। जितनी बार काशी विश्वनाथ बाबा के मंदिर को तोड़ा गया, उतना इतिहास में किसी अन्य मंदिर या धर्म स्थल को तोड़ने की जानकारी नहीं मिलती है। इस मंदिर का जो वर्तमान ढांचा है उसका निर्माण औरंगजेब के बाद हुआ है। पौराणिक मान्यताओं की माने तो काशी विश्वनाथ मंदिर का इतिहास युगों युगांतर से है। विश्वनाथ मंदिर भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। भगवान शिव का ये मंदिर उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में गंगा नदी के किनारे स्थित है। काशी विश्वनाथ मंदिर को विश्वेश्वर नाम से भी जाना जाता है। विश्वेश्वर शब्द का अर्थ होता है ब्रह्मांड का शासक। यह मंदिर पिछले कई हजार वर्षों से वाराणसी में स्थित है। मुगल शासकों द्वारा कई बार ध्वस्त किए गए काशी विश्वनाथ हिंदू मंदिर का प्रतीक और पावन मंदिरों में से एक माना जाता है। ये मंदिर गंगा नदी के पश्चिमी तट पर है। मंदिर का दोबारा निर्माण ग्यारहवीं सदी में राजा हरीशचंद्र ने करवाया था। ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में मोहम्मद गोरी ने इसे ध्वस्त कर दिया था, किंतु मंदिर का पुनः निर्माण करवाया गया। इसके बाद चौदह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसे एक बार फिर से जौनपुर के सुल्तान महमूद शाह ने तुड़वा दिया। इतिहास के पन्नों में झांकने पर यह ज्ञात होता है कि काशी मंदिर के निर्माण और तोड़ने की घटनाएं ग्यारहवीं सदी से लेकर पंद्रहवीं सदी तक चलती रही। पंद्रह सौ पिचासी में राजा टोडरमल की मदद से पंडित नारायण भट्ट ने विश्वनाथ मंदिर का एक बार फिर से निर्माण करवाया, लेकिन एक बार फिर सोलह सौ बत्तीस में मुगल शासक शाहजहां ने मंदिर का विध्वंस करने के लिए अपनी सेना भेजी। हालांकि उसकी सेना ने अपने मकसद में कामयाबी नहीं पाई। औरंगजेब ने 18 अप्रैल सोलह सौ उनहत्तर में इस मंदिर को ध्वस्त करवा दिया। इसके बाद करीब 125 वर्ष तक यहाँ पर कोई मंदिर नहीं था। वर्तमान में gyanvyapi masjid के बगल में जो बाबा विश्वनाथ का मंदिर है, उसका निर्माण महारानी अहिल्याबाई होलकर ने 1780 में करवाया था। विश्वनाथ मंदिर पर आज जो सोने की परत दिखाई देती है वो महाराजा रणजीत सिंह ने अठारह सौ तिरपन में 1000 किलोग्राम सोने से चढ़वाई थी। काशी में मंदिर के साथ ही gyanvyapi masjid भी है, जो मंदिर की ही मूल जगह पर बनाई गई है। gyanvyapi masjid को मुगल शासक औरंगजेब ने मंदिर तोड़कर बनवाया था। ज्ञानव्यापी का अर्थ होता है ज्ञान का कुआं। यह शब्द ही बताता है कि यहाँ पर मस्जिद नहीं मंदिर था। मस्जिद की आधी टूटी दीवारें भी चीख चीख कर कह रही हैं कि यह ढांचा काशी विश्वनाथ मंदिर का है। औरंगजेब द्वारा मंदिर तोड़कर उसकी जगह मस्जिद बनाने के पीछे एक रोचक कथा बताई जाती है, जिसका उल्लेख वामपंथी इतिहासकार डॉक्टर विशंभरनाथ पांडे की पुस्तक भारतीय संस्कृति मुगल विरासत औरंगजेब के फरमान में मिलता है। पट्टाभी सीतारामैया की पुस्तक फेदर्स एंड स्टोन्स के हवाले से विश्वनाथ मंदिर को तोड़े जाने संबंधी औरंगजेब के आदेश और उसकी जगह के बारे में डॉक्टर विशंभरनाथ पांडे ने अपनी पुस्तक में एक सौ उन्नीस और एक सौ बीस पृष्ठ पर इसका उल्लेख किया है। उनकी मनोहर कहानियों के अनुसार एक बार औरंगजेब बनारस के निकट प्रदेश से गुजर रहा था। सभी हिंदू दरबारी अपने परिवार के साथ गंगा स्नान और विश्वनाथ दर्शन के लिए काशी आए हुए थे। विश्वनाथ दर्शन कर जब लोग बाहर गए तो पता चला कि कच्छ के राजा की एक रानी गायब है। जब उसकी खोज की गई तो मंदिर के नीचे तहखाने में वस्त्राभूषण विहीन भय से त्रस्त रानी दिखाई पड़ी। जब औरंगजेब को पंडों की ये काली करतूत पता चली तो वह बहुत गुस्सा हुआ और बोला कि जहां मंदिर के गर्भगृह के नीचे इस प्रकार का डकैती और बलात्कार हो सकते हैं वो निसंदेह ईश्वर का घर नहीं हो सकता है। इसलिए उसने मंदिर को तुरंत ध्वस्त कराने का आदेश जारी कर दिया। औरंगजेब के आदेश की तत्काल पालना हुई, लेकिन जब ये बात कच्छ की रानी ने सुनी तो उन्होंने औरंगजेब के पास संदेश भिजवाया कि इसमें मंदिर का दोष नहीं है, दोषी तो वहां के पंडे हैं। इसके साथ ही रानी ने इच्छा प्रकट की कि मंदिर का पुनः निर्माण करवाया जाए, लेकिन औरंगजेब की कट्टर धर्मांधता के कारण मंदिर बनवाना संभव नहीं था, इसलिए उसने मंदिर की जगह मंदिर के अवशेषों से ही मस्जिद खड़ी करवा दी। कुछ ऐसे ही कहानीकारों के अनुसार अकबर ने पंद्रह सौ पिचासी में नए मजहब दीन इलाही के तहत विश्वनाथ मंदिर और gyanvyapi मस्जिद बनवाई थी। मस्जिद और विश्वनाथ मंदिर के बीच 10 फीट गहरा कुआं है जिसे ज्ञानव्यापी कहा जाता है। इसी कुएं के नाम पर मस्जिद का नाम ज्ञानव्यापी रखा गया था। विश्वनाथ मंदिर का प्रमुख शिवलिंग 60 सेंटीमीटर लंबा और 90 सेंटीमीटर की परिधि में है। मुख्य मंदिर के आसपास काल भैरव, कार्तिकेय, विष्णु, गणेश, पार्वती और शनि के छोटे छोटे मंदिर हैं। मंदिर में तीन सोने के गुंबद हैं। मुगलों के आक्रमण के दौरान शिवलिंग को ज्ञानव्यापी कुएं में छिपा दिया गया था। इसे लेकर एडवोकेट विष्णु शंकर जैन का मानना है कि अभी जहां पर मुख्य मस्जिद का भाग है उसके नीचे 100 फीट का शिवलिंग है। जब इस मस्जिद को हटाने का कोर्ट आदेश देगा तब ये बात सामने आएगी कि मुख्य परिसर जो कभी काशी विश्वनाथ बाबा का स्थान था उसके नीचे शिवलिंग को दफन करके कैसे मस्जिद का मुख्य स्थान बना दिया गया है। इस क्षेत्र में फर्श की पट्टियां जब हटेंगी तो कई रहस्य खुलेंगे। एएसआई की ताजा रिपोर्ट के अनुसार परिसर में मौजूद रहे विशाल मंदिर में बड़ा केंद्रीय कक्ष था जिसका प्रवेश द्वार पश्चिम से था, जिसे पत्थर की चिनाई से बंद कर दिया गया है। केंद्रीय कक्ष के मुख्य प्रवेश द्वार को जानवरों और पक्षियों की नक्काशी और एक सजावटी तोरण से सजाया गया था। प्रवेश द्वार के ललाट बिंब पर बनी नक्काशी को काटा गया, कुछ हिस्सा पत्थर, ईंट और गारे से ढक दिया गया है। तहखाने के उत्तर, दक्षिण और पश्चिम के तीन कक्षों के अवशेष को भी देखा जा सकता है, पर कक्ष के अवशेष पूर्व दिशा और उससे भी आगे की ओर है। इसका विस्तार सुनिश्चित नहीं हो सका क्योंकि पूर्व का क्षेत्र पत्थर के फर्श से ढका हुआ है। इस इमारत में पहले से मौजूद संरचना पर उकेरी गई जानवरों की आकृतियां थी। यह आकृतियां सत्रहवीं सदी की मस्जिद के लिए ठीक नहीं थी, इसलिए उन्हें हटा दिया गया, पर इनके अवशेष आज भी हैं। मस्जिद के विस्तार व स्तंभ युक्त बरामदे के निर्माण के पहले से मौजूद मंदिर के कुछ हिस्सों जैसे खंभे, भित्ति, स्तंभ आदि का उपयोग बहुत किया गया था। जिसका उपयोग किया गया था उन्हें जरूरत के अनुसार बदल दिया गया था। मस्जिद की इमारत की पश्चिमी दीवार, जिससे पहले से मौजूद रहे मंदिर का शेष भाग माना जाता है, मस्जिद उसी के पत्थरों से बनी है और पूरी तरह से सुसज्जित की गई है। उत्तर और दक्षिण के हॉल के मेहराबदार प्रवेश द्वारों को अवरुद्ध कर दिया गया है और उन्हें हॉल में बदल दिया गया है। सर्वे के दौरान मिला शिलालेख जो संस्कृत भाषा में मिलता जुलता है। उत्तर दिशा के प्रवेश द्वार पर छत की ओर जाने के लिए बनी सीढ़ियां आज भी प्रयोग में है, जबकि छत की ओर से जाने वाली दक्षिण प्रवेश द्वार को पत्थर से बंद कर दिया गया है। रिपोर्ट बताती है कि किसी भी इमारत की कला व वास्तुकला न केवल उसकी तारीख बल्कि उसके स्वभाव का भी संकेत देती है। केंद्रीय कक्ष का कर्णरथ और प्रतिरथ पश्चिम दिशा के दोनों ओर दिखाई देता है। मस्जिद में सबसे महत्वपूर्ण चिन्ह स्वास्तिक का है, जो हिंदू धर्म का पवित्र चिन्ह है। मुस्लिम स्वास्तिक का कभी इस्तेमाल नहीं करते हैं। यहाँ पर एक अन्य बड़ा प्रतीक शिव का त्रिशूल है। करीब तीस साल पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में भगवान विश्वेश्वरनाथ का मुकदमा दाखिल करके पहली बार पूजा पाठ की अनुमति मांगी गई। जिला अदालत ने सुनवाई की और मामला विचाराधीन ही था कि दो साल के दौरान उन्नीस सौ तिरानवे में सुनवाई करते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यथास्थिति बनाए रखने के आदेश दे दिए। मामला चल ही रहा था कि मोदी की पहली सरकार के आखिरी समय दो हज़ार अठारह में सुप्रीम कोर्ट ने स्टे ऑर्डर की वैधता छह महीने बढ़ा दी। इसके बाद दो हज़ार उन्नीस में वाराणसी की जिला अदालत ने मामले की सुनवाई फिर से शुरू की। चार साल बाद दो हज़ार में जिला जज की अदालत ने मस्जिद के सील वजू खाने को छोड़कर ज्ञानव्यापी परिसर के सर्वे का आदेश दिया। सर्वे पूरा हुआ और रिपोर्ट अदालत में दाखिल की गई। इस बीच इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उन्नीस सौ इक्यानवे के भगवान विश्वेश्वर मामले में स्टे ऑर्डर हटा दिया। इसके साथ ही कोर्ट ने पूरे परिसर का एएसआई सर्वे कराने और उसकी विस्तृत रिपोर्ट फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाई गई निचली अदालत में दाखिल करने का आदेश दिया। 18 दिसंबर को ही एएसआई ने अपनी रिपोर्ट दाखिल की थी। 24 जनवरी 2024 में जिला जज की अदालत ने एएसआई की सर्वे रिपोर्ट पक्षकारों को उपलब्ध कराने का आदेश पारित किया, जिसके बाद सभी दावेदार और मुस्लिम पक्ष भी इसका अध्ययन कर रहा है। इस मामले को हिंदू पक्ष से सुप्रीम कोर्ट ले जाने वाला हिंदू पक्ष के वकील सुभाष नंदन चतुर्वेदी ने कहा है कि ज्ञानव्यापी में पहला दावा सच हो गया है। अब वजू टैंक को कथित शिवलिंग के सर्वे को लेकर हम होमवर्क कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में लंबित याचिका पर सुनवाई के लिए अपील की जाएगी। इसमें वजू स्थल के सील एरिया खोले जाने हैं, कथित वजू स्थल टैंक का साइंटिफिक सर्वे और कथित शिवलिंग की कार्बन डेटिंग कराने के बिंदु शामिल रहेंगे। हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने दावा किया है कि एएसआई की रिपोर्ट से साफ हो गया है कि gyanvyapi masjid वहां पहले से ही मौजूद एक पुराने मंदिर के अवशेषों पर बनाई गई थी, जिसमें मंदिर के सभी पिलर और पत्थरों का उपयोग किया गया। एक तरफ जहां एएसआई की रिपोर्ट सर्वे आने के बाद हिंदुओं में उत्साह है, वो सुप्रीम कोर्ट जाकर मामले को जल्द से जल्द सुलझाने की अपील करेंगे, तो दूसरी ओर मुस्लिम नेता असदुद्दीन ओवैसी ने चेतावनी देते हुए मामले में राजनीति करना शुरू कर दिया है, जबकि मामला अभी भी कोर्ट में लंबित है। वर्तमान स्थल मंदिर का है जिस पर गुंबद रख दिए गए हैं। अब मामले में शेष बचे वजू स्थल के एएसआई सर्वे के लिए एडवोकेट तैयार हैं। इसके लिए याचिका तैयार की जा रही है, जिसे सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाएगा। यानी काशी विश्वनाथ का मामला भी राम मंदिर की तरह अब सुप्रीम कोर्ट ही तय करेगा। अब सवाल ये उठता है कि क्या सुप्रीम कोर्ट मस्जिद परिसर वाली जगह हिंदुओं को सौंपने का निर्णय दे सकता है या मस्जिद को तोड़कर उसकी जगह मंदिर बनवाने का आदेश दे सकता है। इसके सामने वो कानून आड़े आ रहा है जो उन्नीस सौ इक्यानवे के दौरान कांग्रेस सरकार ने बनाए थे। उन्नीस सौ इक्यानवे का पूजा अधिनियम राम मंदिर को छोड़कर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले के सभी धार्मिक स्थलों की यथास्थिति बनाए रखने की बात कहता है। इस कानून के अनुसार सभी उपासना स्थल इतिहास की परंपरा के मुताबिक ज्यों के त्यों बने रहेंगे, उसे किसी भी अदालत या सरकार की तरफ से बदला नहीं जा सकेगा। ये अधिनियम तत्कालीन प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव की कांग्रेस सरकार के समय उन्नीस सौ इक्यानवे में आया था। तब राम मंदिर आंदोलन अपने चरम पर था। भाजपा नेता लालकृष्ण आडवाणी की रथ यात्रा, बिहार में उनकी गिरफ्तारी और उत्तर प्रदेश में कार सेवकों पर गोलीबारी ने सांप्रदायिक तनाव बढ़ा दिया था। उसी दौरान संसद में विधेयक को पेश करते हुए तत्कालीन गृह मंत्री एस बी चौहान ने कहा था कि सांप्रदायिक माहौल को खराब करने वाले पूजा स्थलों के रूपांतरण के संबंध में समय समय पर उत्पन्न होने वाले विवादों को देखते हुए इन उपायों को लागू करना आवश्यक है। तब के मुख्य विपक्षी दल भाजपा ने इस विधेयक का पुरजोर शब्दों में कड़ा विरोध किया था। इस विधेयक के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के वकील सुब्रमण्यम स्वामी, एडवोकेट अश्विनी उपाध्याय समेत कई वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल दाखिल कर रखी है। यदि इनकी अपीलों पर शीर्ष कोर्ट ने फैसला सुनाया तो 30 साल पुराना पूजा स्थल कानून खत्म हो जाएगा। दूसरी तरफ देश भर में भाजपा की केंद्र सरकार पर भी वक्फ एक्ट की तरह इसे भी समाप्त करने का काफी दबाव है। यदि केंद्र की भाजपा वाली मोदी सरकार इसे खत्म करती है तो देश में सैकड़ों जगह मंदिर तोड़कर बनाई गई मस्जिदों के नीचे दबे मंदिर निकालने के लिए आंदोलन शुरू हो जाएंगे। व्यास जी के तहखाने में पूजा करने की अनुमति मिलने के बाद अब इस परिसर में बने पौराणिक shiv mandir को वापस लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने और आंदोलन भी होने की संभावना बढ़ गई है। हालांकि इस बार आरएसएस या भाजपा ने इस पर कुछ भी नहीं बोला है। इससे साफ हो गया है कि अयोध्या में राम मंदिर की तरह भाजपा या संघ ज्ञानव्यापी के लिए आंदोलन नहीं करने वाले हैं।